नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल Asclepiusayurveda में। दोस्तों, आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे स्टोनडॉक प्रोडक्ट के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, AWPL company का स्टोनडॉक रस। इसके अंतर्गत हम इसके इंग्रेडिएंट्स, इससे बेनिफिट्स, इसे प्रयोग में लेने की विधि और यूज करते समय क्या-क्या परहेज, क्या-क्या सावधानियां बरतें, इन सारी चीज़ों की हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम बात करेंगे स्टोनडॉक रस के इंग्रेडिएंट्स की। दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हो, इन्हीं सारी जड़ी बूटियों से मिलाकर ये प्रोडक्ट बनाया गया है। आप इसे नोट भी कर सकते हैं। इन सारी जड़ी बूटियों का इंग्रेडिएंट्स का वीडियो अभी डिस्क्राइब नहीं किया जा सकता है वीडियो में, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं इन्हीं इंग्रेडिएंट्स को डिस्क्राइब करके आपको बता दूंगा कि किस किस काम में आती हैं। आगे चलते हैं, इंग्रेडिएंट्स के बाद हम स्टोनडॉक रस के बेनिफिट्स के बारे में चर्चा करेंगे। आप स्क्रीन पर देख सकते हो, पेशाब में जलन, किडनी के स्टोन में फ़ायदेमंद, डायलिसिस में पेशाब का पीला होना, पेशाब होने के बाद दर्द, सर में पानी नहीं टिकना इत्यादि सारी समस्याओं में ये लाभकारी है। इसके बाद हम बात करेंगे स्टोनडॉक रस को इस्तेमाल कैसे किया जाता है, इस्तेमाल करने की विधि। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसे 25 से 30 एम एल इस्तेमाल करना है। इस्तेमाल करने से पहले बोतल को अच्छी तरह शेक कर लेना है। बोतल को खोलने के एक महीने में पूरा इस्तेमाल कर लेना है। और सावधानी वाली बात यह है कि शुरुआत के 15 दिन इसे 3 बार इस्तेमाल करना है, सुबह में खाली पेट, उसके बाद जो 2 बार लेना है वो खाना खाने के एक घंटा बाद। फिर 15 दिन के बाद इसे 2 बार लेना है, सुबह में खाली पेट और रात को सोने से 1 घंटा पहले। उसके बाद सावधानियों की बात करें, ज़्यादा खट्टे पदार्थ नहीं लेना है AWPL के प्रोडक्ट्स के साथ। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।